फिनटेक मेजर पेटीएम की पेरेंट कंपनी जो है 197 कम्युनिकेशंस, उन्होंने कम से कम 100 कर्मचारियों को नौकरी से हटाया है। अब ये ले जो है ऑपरेशन, सेल्स और इंजीनियरिंग टीम्स में हुए हैं और ये एक तरह से एक्सपेक्टेड लाइंस पे थे क्योंकि जो एआई ऑटोमेशन की इम्प्लीमेंटेशन है वो अब हो चुकी है और ये ले याद रखिए फेजेस में हो रहे हैं। अब पेटीएम का ऐसा कहना है कि देखिए इससे जो है कॉस्ट जो है कंपनी के कम होंगे और जो रोल्स रेपिटेटिव थे वो भी कम होंगे। एक तरह से उनका ऐसा मानना है कि फिनटेक मेजर जो है पेटीएम वो अब अपने फोकस एरियाज पे ध्यान जो है दे सकता है। लेकिन एक पेटीएम स्पोक्स पर्सन ने एनडीटीवी से कहा कि देखिए इस फैसले से कम से कम 10 से 15 प्रतिशत जो है employee कॉस्ट में कंपनी जो है बचत कर पाएगी और ये जो है इनके जो लाइन जो एआई का जो मूवमेंट है कंपनी में वो एक तरह से एक्सपेक्टेड लाइंस पे है। अब याद रखिए ये जो है पाँच पहली बार तो ऐसा नहीं हुआ है। 2021 में भी हमने देखा है कि पेटीएम ने 500 से 700 कर्मचारियों को हटाया था, लेकिन वो कारण अलग था, वो कारण था नॉन परफॉर्मेंस का। और दिसंबर 7 को पेटीएम ने एक फैसला जो है अनाउंस किया। उन्होंने कहा कि देखिए स्मॉल टिकट पोस्टपेड लोन्स में कमी होगी और हाई टिकट पर्सनल लोन्स और मर्चेंट लोन्स में अब जो है एक्सपेंशन होगी। अब ये फैसला जो है ब्रोकरेजेस ने इसको थम्स अप नहीं दिया है। इनफैक्ट उन्होंने ऐसा किया है कि अब उन्होंने रेवेन्यू एस्टिमेट्स जो हैं पेटीएम के लिए कम कर दिए हैं।